स्रीज की जो भी questions हम लोग देखे हैं उसको आज हम लोग continue करेंगे example number 4 और exercise number 2.1 तक solve कर चुके थे तो आगे का जो question है वो देखेंगे linear equation in one variable वाला section चल रहा था उसी में कि what should be added to twice the rational number अब एक rational number दे रखा हुआ है और कहा है कि इसमें कितना added किया जाए to twice the rational number to get 7 upon 3 upon 7 यानि इसको कितना दुगना इसमें add कर दिया जाए या कितने का दुगना add कर दिया जाए कि हमें ये result मिल जाए तो किस तरह से solve करेंगे चलिए देखते हैं और समझते हैं तो जैसे twice the rational number अभी माल लिजी हमारे सामने rational number कितना दे रखा question में तो पहले हम focus करेंगे हमें question में दिया क्या है उसी पर हमें ध्यान देना है तो माइनस का 7 upon 3 तो हमें दिया हुआ है ये number है इसमें x हमने add कर दिया और add करने के बाद में 3 upon 7 हमें मिलना चाहिए यही question कह रहा है कि कि कितने का दुगना मतलब इसका अगर दुगने में कितना add कर दिया जाए तो हमें 3 upon 7 मिलेगा इस तरह से question है तो अब देखे simple सामने क्या किया जो given था उसका पहले तो दुगन क्योंकि question बोलना करने को फिर उसके बाद में उसमें x add कर दिया क्योंकि यह भी question कह रहा है what should be added कितना add करना है हमें तो हमने पहले दुगना किया और फिर उसके बाद उसमें कुछ add किया अब जब add करेंगे result हमें कितना मिलना चाहिए तो हमने उसको बराबर में लिख लिया कि हमें इतना मिल जाना चाहिए बस सिंपल सा तरीका कि हमें पहले क्या करना है इस equation को form कर लेना है जिए तरीका हमें question में बताया गया है उस तरीके को ध्यान में रखते हुए फिर बड़ा simple सा factor है अब आगे की चीजों को हम लोग सबसे पहले वही करते हैं transpose करना transpose मतलब इधर की चीजें उधर उधर की चीजें इधर करना मतलब equal to के sign के left side में x वाली value जितनी भी साथ में x है और बिना x वाला सब यानि गिंती वाला right side में कर देंगे तो simple सा तरीका यहां भी वही अपनाएंगे bracket open करने के बाद में यह minus जो है यह plus से multiply होगा plus और minus का multiply होता है तो result minus रहता है इसलिए जो देखो जो भी मैं आपको point यहां बताऊं आप से तुरंत याद कर लेना क्योंकि जो भी maths के rules होते हैं मैं आपको वो focus करूंगा कि यह इसका rule होता है उस तरीके से इसको किया जाता है तो आप इस चीज को यहां पर वही ध्यान रखेंगे कि जब हम लोग minus plus multiply करेंगे तो result minus का होगा x minus 14 upon 3 यह हमारे पास left side में हो गया equal to के sign में right side में 3 upon 7 हमाई सामने मिल गया अब इस तरीके के section में जब हम इसे चीज को आगे देखेंगे तो क्या होगा x equals to transpose करेंगे minus का 14 upon 13 उधर भेज़ा 3 तो plus में बदल जाएगा और plus में बदलते ही यह तरीका आगे next वाले question में हमें दिखाई देगा फिर इसके बाद जब यह plus में बदल जाएगा तो अब जो थोड़ा बहुत हिससा इसका transpose का बचा है उस चीज को हम लोग करेंगे जैसे क्या क्या करेंगे यह 3 इस 3 के साथ multiply होगा यहाँ पर फिर यह 7 इसके साथ multiply होगा यहाँ पर cross multiply plus का sign लगा है वो भी put कर दिया यहाँ और 7 3 जा 21 नीचे लिग दिया इस तरीके का हम यह factor अपनाएंगे फिर जब इस factor को अपनाएंगे तो हमें क्या मिलेगा उपर 339 और 14 7 जा 98 दोनों को plus करेंगे 107 आएगा upon 21 आएगा अब इस चीज को यहाँ से जब हम divide करेंगे तो divide करने के बाद हमें answer मिल जाएगा 3 upon 7 जो अब ही हम यहाँ पर क्या है हमारे पास condition क्या है कि condition यह 10 107 upon 21 अगर यह add कर दिया जाए माइनस के 14 upon 3 में तो हमें मिल कितना जाएगा 3 upon 7 अब इसे आप चेक करना चाहते हैं तो तरीका सबसे अच्छा है कि देखिए पहला वाला equation जो था कहा पर दिया था यह वाला यहाँ प करके देखिए result आपको यही मिल जाएगा तो simple सा यही तरीका है इसी तरीकों को आपको follow करना है जिससे आपको चीज़ें आसानी से आने वाली है और बड़े पॉलाइटली बड़े अच्छे से आप चीज़ों को cover up कर लेंगे मैस में कहीं भी कोई question हो आप तुरंत अपना question comments के थुरू हमसे पूछ सकते हैं इसके अलावा आप टेलिग्राम पे हमें जॉइन कर लीजिए सबसे अच्छा है PDF भी आपको मिलेगा वीडियो भी मिल जाएंगे notification भी मिल जाएंगे और भी कोई जानकारी आपको लेनी है तो टेलिग्राम पे message भी आप हमें कर सकते हैं चल लंबी होंगी और यह छोटी होंगी तो इस तरीके के जो design मनता उसको rectangle बोलते हैं तो rectangle जो है उसका एक parameter दे रखा है parameter क्या होता है लंबाई चोडाई जितना भी इसका है पूरा इन सब का sum कर देंगे तो parameter कहलाएगा 13 cm दे रखा है अब उस 13 cm में कहा है रखा है कि इसकी जो box है यानि कि जिस तरीके इस तरीके का एक box है ऐसा और यह जो box है इसमें width दे रखे मतलब यह हिस्सा इन्होंने एक side का दे रखा है 2 3 upon 4 तो width जब भी होता है किसी भी side का जाहिर सी बात है दो side equal होती है तो हम मान सकते हैं कि यह जो भी होगा वो double ही होगा दुगना होगा तो define its length और कहा है इसके लंबाई बता करिए तो बड़ा simple सा question है हमें सबसे पहले कोई भी rectangle जो है rectangle जो को शेफ होता इसका parameter का formula पता होना जी formula क्या है 2 L plus B bracket में तो L length हो गई B breath हो गई और 2 double कर देते हैं उसी formula में जो जो चीज हमें पता है वो चीज हम लिख देंगी जैसे 2 into length into breadth width यह चीज हमारे पास में इतनी चीज मौझूद है अब उसके बाद एक हो 2 formula का length की जगह हमने x मान लिया let कर लेते हैं कि लंबाई x होगी और width जो है उससे given है already दोनों को जो हम सम करेंगे तो देखे हमारे सामने बनगे equation equation बनते ही यह इन्होंने कहा क्या था कि यह जो equation है solve करने पर कितना आना चाहिए 13 तो हम उसे next time लिख देंगे the parameter is given हम बोलेंगे the parameter is given कि जो parameter हमें दिया हुआ है parameter यानि उसका आयत का 13 है तो हम इस equation के सामने उसे equal में रखेंगे और फिर वही ट्रांस्पोज का तरीका simple सा solve करने का process यूच करते चले जाएंगे तो simply क्या करना हम में इस 2 को 13 के नीचे division में भेज देना है 13 upon 2 हो जाएगा यह bracket open करेंगे तो यहाँ पर 11 upon 4 मिलेगा जो की उधर send करने पर equal to के minus के sign के साथ बहुत जाएगा 13 upon 2 के minus 11 upon 4 दोनों को हम cross multiplication यानि की LCM लेने वाला process करेंगे 4 इधर multiply 2 इधर multiply simple सा है 13 into 4 यहाँ पर कर लेंगे और minus 11 into 2 इस तरह से कर देंगे इसके अलावा आपके पास यह भी process है कि आप दोनों calcium directly 4 ले लिए 13 को 2 से divide करेंगे क्योंकि तू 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 जा 4 होता है और 11 को वैसी रहने दिंग क्योंकि 11 4 वन जा 4 होता है इसलिए उनके साथ multiply में 1 जाएगा तो यहाँ पर उपर जो digit होगी वह 26 अपन यह वाला section 26 अपन 4 और minus 11 अपन 4 हो जाएगा and plus 15 अपन 4 यहाँ पर equal to में sign में इसको थोड़ा सा solve करेंगे तो पता चलेगा 26 से 11 माइनस करेंगे 15 अपन 4 बचा 15 अपन 4 को थोड़ा सा mix fraction में लाएगे तो 3 and 3 अपन 4 यह हमारे सामने answer मिल जाएगा तो rectangle जो भी हमें दिया था question में जिसका area दिया था parameter उसमें से length जिसके पता करनी थी उसकी length हो जाएगी 3 3 upon 4 यह होगा चलिए बहुत ही important question बहुत ही important section देखते हैं यह अगला question क्या गह रहा है example है कि present age of the shahils mother, sahil की एक mother है उनकी present age आज की date में age जो है वो 3 times of the present age of sahil, sahil की जो present age है उससे 3 times जादा है after 5 year 5 साल के बाद their ages उनकी जो उमर होंगी दोनों लोगों की will add to 66 उसमें 6-6 साल जुड़ जाएंगे find their present age अब उन दोनों का वरतमान उमर पता करना है तो simple सा तरीका है let कर लेते हैं सबसे पहले जिसकी age हमें पता करनी है पहले उसको हम let कर लेते हैं x year तो मान लिया है sahil की उमर जो है x है क्यों x मानेंगे क्योंकि variable हम पढ़ रहें single variable तो ऐसा कुछ मान लिजे जिसकी value पता लगाने में हम कहें दें हाँ देखो x माना था और x आ गया मान लो 6 है तो हम बोलेंगे 6 साल का x आगया 7 हम बोलेंगे 6 साल का है तो हमने मान लिया कि जो लड़का साहिल है उसकी उमर x year है अब present age क्या होगी साहिल की present age X है और Mother की present age है साहिल के age का 3 गुना यानि 3X थिर 2x करेंगे तो साघल की mother की age पता चल लाइगी फिर अगें कहा है दुबारा ईन्होंने font साल बाद तो पांस साल बाद साहिल की age क्या होगी 5 साल जूड़ जाएंगे और गाल में और मदर की तीन गुुना में भी पांस साल जुड़ जाएंगे न यहीं होगा तो जो पांस साल उसमें आड़ोंगे दोनों एड़ होने के कि डोनों की एज का सम पांच साल के बाद जो भी होगा वो 66 यह हो जाएगा तो 6 सिंपल सा तरीका एकवेशन बन गई इसमें क्या होता है आपको एकुेशन बनाना होता है एक पुएशन अगर आपका बन गई आसानी से तो आप बड़ी 56 बज़ गया, 4 इसके division में जाएगा तो 56 अपान 4 बज़ जाएगा और divide करेंगे तो 14 फोर जा 56 होता है X की value आ जाएगी 14 यहाँ पर तो अभी के time में यानि की लड़के की जो age है वो 14 year है अब 14 year जब लड़के की age है तो उनकी mother की present age कितनी होगे 14 का third time 14 फोर्टीन फ्रीजा कितना होता हूँ पता लगा लीजिए वही answer हो जाएगा मतलब 42 year तो इस तरीके से दोनों की age हम लोग पता सकते हैं बहुत simple सा concept है जहां भी confusion लगेगा टेलेग्राम पे या फिर हमें इसी channel के नीचे description में दिये हुए link पर या फिर जो comment section आ रहा है वहाँ पर आप comment के दुरू हमसे आप अपना question फूस सकते हैं कोई भी question आप उसका photo खीच के हमें टेलेग्राम पे send कीजिए हम आप उसका solution बताएंगे लेकिन टेलेग्राम पे हमें join जरूर कीजिए मैं उसके पास में दो रूपए जो है मैंनी टू रूपीस जो है मैं दो रूपए हैं and coins as he have has five rupees coins अब उसके पास जैसे कि पांच रूपए के कुछ सिख्के हैं कुछ दो रूपए के सिख्के हैं if he has all the sum 77 अगर total मिला के कुल 77 रूपए उसके पास है तो how many coins each denomination does he have तो उसके पास बताना है कि जो टू रूपी के coin है और five रूपी के coin है कितने कितने हैं मतलब two रूपी के कितने coin है five रूपी के कितने coin है कि सब मिला के उसके 77 रूपए हो रहे हैं यह बताना है मैं तो question कि मैं बताना सबसे पहले क्या है हमें coin का बताना है कि बंसी के पास कुल कितने कॉइन हैं मान लेते हैं कि 5 रुपए वाले कॉइन इसके पास X है then number of the 2 रुपीज कॉइन he has 3 time to X यानि 3 X हैं तो 2 रुपए जो हैं वो कह रहा कि 5 X जितने भी हैं उसका 3 गुना है तो 5 रुपी के कॉइन क्या हो गए 3 X का double करेंगे 2 times 2 रुपीज के कॉइन है यहाँ पर हम इसके पैसे से multiply करेंगे 6 X लेकिन हैंस total money उसके पास कितना है 11 X but according to question 77 होना चाहिए एक्स ट्रांसपोज कर लेंगे X की value हो जाएगी 7 और 7 को 35 से multiply 5 से multiply करेंगे तो 5 से बिंजा 35 यानि कि 5 रुप एक से क्के उसके पास 35 है उसके बाद में फिर multiply करेंगे 7 को 6 के साथ 42 यानि 42 उसके पास 3 से करना है X की value को निकलना था ना इसलिए X उसके पास 7 आ गया यानि कि 7 coins 5 रुपीज वाले है और 3 X उसके पास में आ गया 21 यानि 21 जो है 3 रुपीज के हैं और दोनों मिला के उसके पास 77 रुपीज हो गया तो I hope कि आपको वीडियो में मजा आ रहा है चीजे समझ में आ रही हैं अगर समझवारी वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूले और इस question को हम next session में देखेंगे दब तक आप इसे समझें screenshot ले ले और जो भी confusion नोस को हमें comments के तरूस जरूर पूछें बने रही है हमारे चैनल पर और देखते रही है हमारे इस खास episode को